तो ऊख का दृष्टांत सुनाया गया कि मृतक भाव की स्थिति ऐसे होती है जैसे गन्ने की स्थिति हो जाती है। गन्ने को सब पीड़ाएं सहन करनी पड़ती हैं उसके आरंभ से लेकर अंत तक, किंतु उसमें कोई विकार या परिवर्तन उसके स्वभाव में नहीं पड़ता, अपितु उल्टे और ज्यादा वो मूल्यवान होता जाता है। इसी प्रकार एक शिष्य साधक को मृतक भाव धारण करना चाहिए। तो आगे प्रश्न है, मृतक भाव कौन धारण कर सकता है? तो इस विषय में छंद है। सदगुरु कबीर कहते हैं, मृतक भाव है कठिन धर्मनी, लहे बिरला शूर हो। कायर सुन तेहि तन मन दहे, पाछे न चितवत कोर हो। ऐसे शिष्य आप संहारे, ताव सही गुरु ज्ञान को। लहे भेद भेद निश्चय, जाय दीप अमान को। तो सदगुरु कबीर कहते हैं कि मृतक भाव है कठिन धर्मनी। हे धर्मदास, ये जो मृतक भाव है, जीवित रहती मृतक भाव अत्यंत कठिन है, सहज नहीं है। ये तो लहे बिरला शूर हो, कोई विरला ही इसको धारण कर सकता है जो शूरवीर हो। यहां शूरवीर का अर्थ किसी युद्ध के मैदान में डटने वाले, लड़ाई लड़ने वाले शूरवीर से नहीं है। यहां उस शूर की बात है जो सच्चा संत है, सच्चा साधक है, जो अपने तन के क्षेत्र में लड़ता है, अपने जीवन के क्षेत्र में युद्ध करता है मन और इंद्रियों से। मन और इंद्रियों पर विजय पाने वाला जो शूरवीर संत साधक है, वही जीवित रहते मृतक भाव को धारण कर सकता है, वही इसे निभा सकता है। कायर सुनते ही तन मन दहे, और जो कायर है अर्थात जो अपने जीवन को नियमित संयमित ढंग से नहीं जी सकता, मन इंद्रियों को विजय नहीं कर सकता, इंद्रियों का दास बनकर रहता है, मन की चंचलता में, मोह माया में खोया रहता है, ऐसा जो कायर है तो उसका तो तन मन जो है जलने लगेगा। इस भाव को सुनकर ही वो जो कायर है वो तो सुनकर उसका तन मन दहक उठेगा, जल पड़ेगा, भयभीत हो जाएगा, पाछे निचितवत कोर हो, फिर तो वो पीछे फिरकर दिखाई नहीं देगा, भागा चला जाएगा। वो ठहरेगा तो क्या, वो तो पीछे मुड़कर ही नहीं देखेगा, क्योंकि वो कायर है, वो साधना के मार्ग में टिक नहीं सकता है। वो मृतक भाव की स्थिति को सुनते ही भाग उठेगा। धर्मदास, इस प्रकार ये मृतक भाव बहुत कठिन है, कोई विरला इसे धारण करता है। ऐसे शिष्य आप संभारे, और ऐसे ही जो सदगुरु का प्रिय शिष्य है, समर्पित शिष्य है, वो अपने आप को संभाले, सुधारे, समझ ले, भली प्रकार समझ ले और मन इंद्रियों को पूरी तरह से संयमित रखता हुआ, उन पर विजय पाता हुआ मृतक भाव को प्राप्त हो। तो गुरु का जो ज्ञान है, सदगुरु जो ज्ञान उपदेश देते हैं, तो उसके अनुसार अपने आप को, शिष्य को संभालना है और उसमें जो भी ताव मिले, अर्थात जो भी कठिनाइयां, जो भी ताप, दुख और अनेक प्रकार की जो बाधाएं हैं, उन सब को सहता हुआ विनम्र भाव से, सहनशील भाव से, जो ऐसा जो शिष्य है जो अपने आप को संभाल लेता है, लय भेदी भेद निश्चय, और निश्चय पूर्वक वह सब भेद को समझ लेता है, जान लेता है, भेदी हो जाता है सदगुरु के ज्ञान का और मृतक भाव की सब बातों में जो सफल हो जाता है, तो जाए दीप अमान को। दीप अमान अर्थात वो सत्यलोक को प्राप्त हो जाता है। इस संसार सागर जो है ये जन्म मरण का है, अनेक दुख बंधनों का है, इससे छूटकर वह सत्यलोक को, अर्थात जो अमृत है, जो मोक्ष है, उस लोक को वो प्राप्त हो जाता है। सदगुरु कबीर ने साखी ग्रंथ में सबके समझने योग्य शिष्य साधकों को बात समझाते हुए कहा है, संत सरबस दे मिले गुरु कसोटी खाए, राम दोहाई सत्य कहूं फेर न उदर समाय। वे समझाते हैं कि जो जिज्ञासु मुमुक्षु संत गुरु को पूर्णतः समर्पित हो जाता है, सर्वस्व उन्हें न्योछावर करके समर्पित होकर जब उनसे मिलता है और गुरु कसौटी खाए, उन संत गुरुजन की कसौटी को जो सह जाता है, उस पर खरा उतरता है, बिना कसौटी पता नहीं चलता है। स्वर्ण को यदि कसौटी पर न कसा जाए तो उसके खरे खोटे का पता नहीं चलता है। इसी प्रकार जो गुरु कसौटी, गुरु के ज्ञान उपदेश के अनुसार जो पूरी तरह से खरा उतरे, उसकी कसौटी पर खरा उतर जाए, तो सदगुरु कबीर कहते हैं कि राम दुहाई, मैं राम की सौगंध खाकर कहता हूं, सत कहता हूं कि फिर वो मां के पेट में कभी नहीं आएगा, अर्थात उसका जन्म मरण नहीं होगा, वो मुक्त हो जाएगा। तो गुरु को पूर्णतः समर्पित होना, उनके ज्ञान की कसौटी पर खरा उतरना, ये एक बड़ी बात है। तो इस प्रकार से ये मृतक भाव कौन धारण कर सकता है ये बताया गया। और साधु कौन होता है? मृतक ही साधु होता है, अर्थात मृतक भाव को प्राप्त, जीवित रहती मृतक भाव को प्राप्त जो हो वही सच्चा साधु होता है। सोरठा छंद में कहा है, मृतक होय सो साधु सो सदगुरु को पावई, मेटी सकल उपाद तासु देव आशा करें। साहब कहते हैं कि जो मृतक भाव को प्राप्त हो जाए, अर्थात जिसमें पूर्णतः धैर्य हो, विनम्रता हो, सहनशीलता हो, जो तितिक्षा के पूर्णतः चरम शिखर पर पहुंच गया हो, जिसके चित्त में कभी उद्विग्नता पैदा न होती हो, कैसा भी वातावरण क्यों न हो, जो सहज भाव को अपने निज आत्म स्वरूप में स्थित हो गया हो, तो ऐसा जो जीवित रहती मृतक स्थिति को प्राप्त, जिसमें न कोई संसार की कामना रहती है, न कल्पना रहती है, समस्त विषय वासनाओं से जो मुक्त हो जाता है, तो ऐसा सच्चा साधु सो सदगुरु को पावई, वो सदगुरु को प्राप्त होता है। अर्थात सदगुरु ने जो ज्ञान उपदेश दिया था उसके अनुसार चलता हुआ, साधना करता हुआ वह अपने कल्याण उद्देश्य को प्राप्त हो जाता है, वो सदगुरु परमात्मा को पा जाता है। मेटे सकल उपाद, वह जो साधु है वो समस्त सांसारिक क्लेशों को और मन के जितने भी इनके कल्पनाएं कामना है उनको सबको मिटा देता है, सब क्लेशों से ऊपर उठ जाता है, किसी प्रकार की इसमें कोई कामना वासना नहीं रह जाती है। तो ऐसा जो सच्चा साधु होता है तो उसकी संसार के लोग तो क्या, स्वर्ग के देव भी अपने कल्याण की आशा उससे करते हैं, वे भी उसको शीश झुकाते हैं, ये समझना चाहिए। तो इस प्रकार मृतक भाव को प्राप्त सच्चा संत साधक ही इस संसार से पार होता है, उसका जो कल्याण उद्देश्य है उसमें पूर्ण हो जाता है।